मसकार दोस्तों स्वागत है फिर से आपके एगरिकल्चर एक्जाम गुरुजी यूट्यूब चैनल पे और हम आज आपके लिए लेके आएं CWC के जो आज एक्जाम हुए है 29 माई के उसके बारे में हम बातचित करेंगे तो आज जो एक्जाम हुआ था उसमें प्रोफेस्नल पेपर काफी टफ था जो एगरिकल्चर के शुडेंट थे उन्होंने सिर्फ एगरिकल्चर का ही क्यूशन किया होगा बाकी दो चार क्यूशन फिजिक्स कमेश्ट्री या फिर बायो से ही कर पाये होंगे तो आज हम आपे बात करेंगे एक्सपेक्टेट कट कि अधिकल्चर की जाम हुई है और आपका जो एक्टेम्ट है वह कितना है मुझे कमेंट बॉक्स में जरू बताएंगे तो बने रही हमरे वीडियो के साथ आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा और हम यहां पर बात्चित करेंगे एक्सपेक्टेट कट अपकी जूनि प्रणाद इसके पीम कौन है फिर एडिबी बैंक के जो मुख्याले है उसके बारे पूछा गया था पिस सेवेंथ अपरेल जो है वो किस कौन साथे मनाया जाता है वहां पर म्यूजिकल म्यूजिक म्यूजिसियन म्यूजियम कहां पर खोला गया है मेडिकल इंस्रिचूट जो एम्स की कुछ फंड रिलीज की गई है केंदर ये द्वारा केंदर के द्वारा वो पूछा गया था फिर ऑसकर कहां पर ये डिस्ट्रिबूट किया गया था ऑसकर प्रोसकर तो लॉंस एजिलंस में और ये लोगपाल एप्वाटेंट हुआ था बी सी सी आई का उसके ज भार गुवा है फिर पीएनबी सतलाज एंड मालवा बैंक का या मिलगेशन हुआ है मनुवर परिकरगवा के दसमें मुख मंतरी थे प्रोटेक्शन जो होता है वाइड लाइब सेचूरी का वो टेन किलोमेटर का होता है फिर चेंजिंग इंडिया जो बूक है वो मनमोहन सि जरूर बताएंगे फिर जैस्टिस देसाई जो है एड मेंबर कमिटी के द्वारा है पद्भी खुसन जो मिला है तीजनवाई को मिला है और कैप्टल आप सौथ कोरिया यह सियोल जो है सौथ कोरिया की राजधानी है नागरेंट के लोग लोग जो लोगपाल है वो उमार न पर पूछा गया था और लगभग टाइम जो था वो दो घंटा 30 मिनट था तो यहां पर जो मैथ रिजनिंग इंगलीज और लगभग जीए की जो पेपर है वो मॉडरेक लेवल की थी इजी तीर पेपर तो आपका एजी था मैथ रिजनिंग और इंगलीज का और जो जीए थी वो मॉडरेक लेवल की थी तो यहां पर जो कटव निकल के आया है और हमारा जो यह प्रोफेशनल का जो 65 क्यूशन था उसमें अगरिकल्चर के बहुत कम जो लगभग 15 से 20 क्यूशन ही किये होंगे बाकी सब तुक्के लाक आए हैं तो उसका कोई मतलब नहीं है जो गौ सब्सक्राइब नहीं होगे बाकी मेरे ख्याल से जो होगे वो सिर्फ एगरिकल्चर के कंडिरेट होंगे या फिर वर्टनिक होंगे जो लोजी होंगे तो उनसे 15 से कम ही हुआ होगा यदि राइट क्यूशन हम लोग देखेंगे तो 15 से 20 से ज्यादा नहीं होगा यदि आप पर जो सही से एवरेज देखा जाए और एक्जाम का जो लेवल देखा जाए वो 15 से 20 क्यूशन से ज्यादा नहीं है तो हम लोग यहाँ पर जो एक्सपेक्टेट कट अफ है वो जेनरल के लिए जेनरल के लिए हम लोग देखा गया है तो वो लगभग मेरे ख्याल से 80 से 90 कट अफ जाएगा इसका 80 से 90 जेनरल कंड़ेट के लिए यहाँ पर जो यह स्लाइड देख रहे हैं यह बैंकर सेटा की स्लाइड है और उन्हें एक्सपेक्ट किया है 110 लेकिन मेरा तक जहां तक सोच है कि मैं 80 से 90 ज्यादा इससे आप इदियाप इससे सहमत है तो जरूर आप कमेंट बॉक्स पताएंगे यह सर नहीं तो आप इस 110 मान लेगे मेरे ख्याल से जो पेपर आया है प्रोफेशनल का वो काफी टफ था इसके चलते यह 80 से 90 नहीं जा सकती ओभी सी की 75 से 80 रहने वाली है और सी की 60 से 65 जाएगी सी कंड़िट के लिए फिर वही 60 से सी और स्टी के लिए लगभक सेमी बात चीट करेंगे कि इसका जो सेपरेट कट अब या भी ऑबराल कट अब बनेगा तो मेरे ख्याल से सेपरेट कट अफ नहीं बनेगा यह और रिल्ट उसकी ऑबराल पर ही आएगी आप कि इतने नंबर पूरे पेपर में पाते हैं उसी का अनुसार से आपकी स्लेक्शन जाएगा एक अनुपात तीन पे आपको कॉल किया जाएगा डॉक्मेंट वरिप्रिकेशन के लिए तो फिर से फ्रेंट मैं बता देना चाहता हूं कि इसके जो एक्सपेक्टेट कट ओफ है वो जेनरल के लिए 80-90 जाएगी और वभी सी के लिए 75-80 के लिए 65-70 आपकी कट ओफ रहने वाली है पेपर के हिसाब से देखा जाए प्रोफेशनल काफी टफ था यदि इसके बाब्जूद आपके पास कोई सजेशन हो कोई ओपिनियन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जुरूर बताएंगे फ्रेंड्स, ठैंक्स फूर बाचिंग, एधि मैं फिर से बता ने चाहता हूँ कि यह पेपर जो था, यह जीए का पेपर है जैसे ही आपको हमारे पास agriculture का paper मिलता है agriculture में भी आपकी पुछी गए थी CRI stage पुछी गए थी फिर आपका succulent blood का आरेज पुछा गया था फिर बहुत सारे question पूछे गया थे mitosis से था question bio का और भी बहुत सारे question पूछे गया थे आपको जैसे ही मिलता है आप बने रहे हमारे वीडियो के साथ एदि आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रिस सब्सक्राइब के लिए चैनल को बेल आइकन को प्रेस कर दिए जैसे कि हमारे वीडियो के नोटिकरिशन आपके पास पहुंच पहुंच जाए तो फ् इतना ही फिर्ट्स जै जवान जै किसान